पेट में गया जहर सिर्फ एक व्यक्ति को मारता है जब की कान में गया जहर सेकड़ों रिष्टों को मारता है इसलिए काम करने वालों की कदर कीजिए कान भरने वालों की कभी नहीं असल में जीने का मज़ा किरकिरा करते हैं सिर्फ दो किसम के लोग एक तो कान भरने वाले और दूसरा कच्छे कान वाले मेरे दोस्त हवा में सुनी हुई बातों पर कभी यकीन मत करना कान के कच्छे लोग अक्सर सचे रिष्टे खो देते हैं उतना ही बोलो जुबान से चतना फिट सुन सको कान से मशीन को जंग लग जाए तो पुर्चे शोर करते हैं और अकल को जंग लग जाए तो जुबान शोर करती है साप का जहर केचली में होता है चुका जहर दुम में होता है और पागल कुट्टे का जहर चुबान में होता है मगर इनसान वो हैवान है जो जहर दिल में रखता है खाने में जहर हो इसका इलाज है साम डचले इसका भी इलाज है कोई कुट्टा खाजा इसका भी इलाज है लेकिन कान में कोई जहर होते हैं कान भरने वाले भी भाववली होते हैं अच्छे अच्छों का मस्तिश्ट बदल देते हैं पर भूल जाते हैं जीत सत्य की ही होगी किसी भी रूप में दोस्तों सुनने की शक्ति अवश्य रखें पर कान भरने वालों से जरा पभेज करें क्योंकि जब वक्त खराब चलता है तो कान भरने वाले भौद मिलते हैं